गुद्मॉर्णिंग देर च्टुडेंट्स एक्ससाइस पॉर पॉर्ट टो फस्त कौशैन नम्बर फस्त कंस्टर्ट्टथ फॉलोविंग कोडियेटर आपको इस कौशैन में कोडियेटर दियेšeग्स जो उनको ड्रौ करना है फिर्स्ट कोडिलेटर हमको ड्रॉ करना है लिफ्ट L-I-F-T उसमें हमको गिवन है L-I-4 cm I-F-3 cm T-L-2.5 cm L-F-4.5 cm and I-T-4 cm यह जो कडिलेटर हम जो अमने स्टेप्स देखे थे उसमें सेकेंड टाइप का कडिलेटर है जिसमें हमको 3 sides गिवन है और 2 diagonals गिवन है फिर्स्ट वी ड्रॉ अर्फ इसकेज आप देखेंगे L-I-F-T आपको यह measures दिये हुए जिसमें आपको वी आपको गिवन 3 sides measure of 3 sides and measure of 2 diagonals are given this is the second types of construction so look at the first construct then first draw a line of 4 cm because of L-I is a base of quadrilateral the first we draw a line segment of L-I name with 4 cm then taking radius 4.5 cm draw an arc L as a center अब हम 4.5 cm इसको open करते हैं और आपने देखा था L-I 4 cm है तो हम L-I 4 cm एक arc बनाते हैं उपर की तरफ फिर आपको पता है L-I F point यहां पर आएगा then F-I is given हमको F-I की value हुए 3 cm तो अब हम क्या करेंगे इसको 3 cm open करेंगे now open the round rounder 3 cm and take I as a center and draw an arc of 3 cm and where the two arcs meet take a point F and join the I F and diagonal F L L F is 4.5 cm and I F is 3 cm now draw another arc of radius with 2.5 cm L I F T here is T point तो हम L T point के लिए 2.5 cm की arc बनाते हैं हैं क्योंकि L T की value 2.5 cm है तो हम यहां पर रखके 2.5 cm की एक आर्क बनाते हैं इस तरफ और आपको दूसर डाइगोनल दिया हुआ है L I जिसकी value 4 cm तो हम राउंटर को 4 cm open करते हैं और इसकी value डाल देते हैं 4 cm open करके I as a center लेके एक आर्क ट्रॉ करते हैं यहां पर एक्स्टा आर्क को हम रबर से रब कर देंगे और अब आपने जांपर हमारे दोनों आर्क इंटर सेट करेगी उस पॉइंट काम नाम देंगे T नाव जोइन दा लाइन L T डियागोनल T I और साइड T F नाव अबर कोडिलेटर L I F T इस रेडी इस इस 2.5 cm और इस इस 4 cm ok thank you